बिहार में अगले साल होने वाले 2025 के विधान सभा चुनाओं से पहले पटना मेट्रो का ट्राइल हो सकता है जी हाँ पटना वालों के लिए ये अच्छी कबर है क्योंकि आप सभी को पता है कि अगले साल बिहार में विधान सभा चुनाओं होना है तो विधान सभा चुनाओं से पहले पटना मेट्रो का ट्राइल जो है वो हो सकता है यहां संभावना है क्योंकि ओगत्स से मेट्रो डीपे में ट्रैक बचाने का काम शुरू हो जाएगा और मार्स तक डीपो को पूरी होने की उमीद है दरसल मुख्य मंतरी नितीश कुमार ने हाली में मेट्रो परियोज जोना का निरिक्षन किया था दरान सीम ने अधिकारियों को काम में तेजी लाने के निर्देश भी दिये थे बता दे कि पटना मेट्रो का पहला चरण मलाही पक्री से न्यू आइस पीटी तक चलेगा जुसमें पाच एलिवेटेड स्टेशन मलाही पक्री खेमनी चक भूत जिरो माइल और न्यू आइस बीटी होंगे जानकारी के अनुसार पाचो एलिवेटेड मेट्रो स्टेशन अगले छे महीने में आकर ले लेंगे ऐसे स्टेशनों को प्री विडिकेटेड तकनीक से बनाया जाएगा जिसका अर्थ है कि उन्हें वर्क शॉप में तयार करके स इसके बाद पट्री बिछाने का काम शुरू होगा जुसके लिए जल्द ही निविदा प्रक्रिया शुरू होगी बताया जा रहा है कि इस परियोजना के लिए जापान इंटरनेस्नल को ओपरेशन एजंसी यानि जी आई सीए से मिलने वाले फंड में देरी हो रही है पिछले साल राज्य सरकार और जे आई सीए के बीच एक समझोता ग्यापन MOU का हास्ताक्टर किया गया था लेकिन अभी तक फंड जारी नहीं किया गया है कहा जा रहा है कि अगर यहां गती रोध जारी रहता है तो राज्य सरकार ट्रैक बिचाने और ट्रेन को उच लाने के लिए वैकल्पिक वैवस्ता पर विचार कर सकती है अधिकारियों का अनुमान है कि अगर सब कुछ योजना के अनुसार हुआ तो छे महीने से एक साल के अंदर पटना मेट्रो का यह खन चालू हो जाएगा पटना मेट्रो का काम समय पर पूरा हो इसके लिए सरकार और प्रशासन दोनों ही गंभीरता से प्रयासरत है इस परियोजना की पूरा होने से ना सर्फ शहर की तस्वीर बदलेगी बलकि लोगों को आगवन में भी स्विधा होगी बता दे कि मेट्रो डीपो लगबग 30.5 एकर में फैला हुआ है और इसमें लगबग 50 ट्रेनों को रखने की छमता होगी डीपो में ट्रेनों का ट्राइल रख रखाओ और तक्नीकी जाज जैसे काम किये जाएंगे पैसे में पटना वालों के लिए खुश खबरी है यूँकि 2025 के विधाल सभा चुनाओ से पहले पटना में मेट्रों का ट्राइल शुरू हो जाएगा ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें NBC24 पर अगर यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे है तो मारे पेज को फॉलो कर ले यूट्यूब पर देख रहे है तो मारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले